दिपेंदर जी बड़े सुल्जेवे व्यक्ति हैं मगर वो ये भूल जाते हैं कि इतियास से उनके पिता जी को कोई नहीं भूल सकता हमने तो गोडी नहीं चलाई आदमी नहीं मरा मगर दस साल के कॉंग्रेस के राज में टीचर के भी गोडी मारेगी किसान के भी गोडी मारेगी मरुती के अंदर जो हुआ वो भी उनके राज में हुआ और सोदे क्या होते थे नोकरी लगा देंगे दरना उठा दे इसी किसान की हमने तो बात सुनते वे के अंदर सरकार से आगरे किया कि आप तीनों कानून बापिस करो उनकी सरकार में तो साथ हजार एकड़ जमीन की सियलियू बदलकर अपने दमाद को सुनिया गांदी के दमाद को दिल्वाने का काम किया वो इस तरह की भाष्या का उप्योग करें मुझे बड़ा दुख होता है वो अपने दस साल के काले इतियास को देखे फिर इस तरह की ठीड़ देखा है कि भारते जंता पार्टी और जच्पा अपने गले में अपने गरेमा में जाकर देखें कि किस प्रकार से 700 से जादा किसानों ने शहादत देने का काम किया ये लोग तंत्र है हमारा जिसमें लोगों की अवाज को पूरी तरह से सुना जाना चाहिए इस सरकार ने लोगों की अवाज को दबाने का काम किया है, मैं केवल उनसे कहना चाहूँगी, आपको परदेश की जनता ने तो फैर मौका नहीं दिया था, आपने लेकिन भारती जनता पार्टी के समर्तन के साथ जो सरकार बनाई है, कम से कम जो समय बचा है, उसमें आप हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद